नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है, CYS लोजर में, आज हम बात करेंगे गुरु राहू की यूती गुरु चांडाल योग के बारे में, गुरु चांडाल योग क्या होता है, तो आपके सामने ये जो जन्व कुंडली है, इसमें छटे भाव में गुरु और राहू दोनों एक साथ है, और इनकी यूती है, ये चांडाल योग बनाती है, चांडाल योग कैसे, कि गुरु जो है, वो एक नरसे की सुब ग्रह है, यानि कि बेनिफिक प्लैनेट है, तो राहू जो है, वो नेगेटिव एनेर्जी, नेगेटिव प्लैनेट है, यानि कि बगवान पर विश्वास को दरसाते हैं, तिर्थ यात्राओं को दरसाते हैं, लंबी यात्राओं को दरसाते हैं, तो गुरु जो है, वो हमारी कुंडली में एक बहुत ही important part रखते हैं, फिर बात आती है गुरु की दूसरी रासी, यानि की मीन रासी, जो बार में घर में आती जो है राहु जो है वो है पागलपन का अग्याद भै का पाखंड का कपट का नीच कर्मों का आ समाजिक कारियों का दुर्भाग्य का और अपमान का वो जो राहु है यह अपना रिजड जो है वो आराम से नहीं देताै जूरे धिरे नहीं देता है, यह विस्पोटक है, विस्पोट करता है, एक साथ विस्पोट करके अपना निजर देता है, गुरु जो है, वो अच्छा गरह है, राहु जो है, वो बुरा गरह है, तो गुरु और राहु जब एक साथ आते हैं, तो गुरु की जो असुबता है, उसको राहु कम करने की कोशिस करता है उसमें अपने असुब फल डालने की कोशिस करता है तो ये भी देखा जा सकता है कि जैसे गुरु अगर राहु की यूति सिख करता है तो व्यक्ति जो है वो चुगलियां जदा करेगा वो किसे न किसी की चुगली करता रहेगा तो ये तो एक मतलब वैसे बात हो गई लेकिन साइन्टिफिक बात यही है कि गुरु जो है वो एक सुब गरह है राहु जो है वो एक सुब गरह है तो सुबता को रोकता है वो गुरु की सुबता को रोकता है जिन वेक्तियों के गुरु चांडाल योग होता है, वो अपने घ्यान को जाहिर करते हैं, परन्तु वास्तों में वो घ्यानी होते नहीं है, और ऐसे लोगों पर विश्वास भी नहीं कर सकते, पर इसका सबसे ज़्यादा जो इफेक्ट पड़ता है, वो पड़ता है केरियर यानि कि किसी का भी करियर है, वो उस सक्सेस पे नहीं पहुंच पाता है, वो उसको रोकता है, वो उसके करियर पे मतलब कुछ ना कुछ ब्रेकर लगाता ही रहता है, वो उसकी जो है वो स्टोरी जो सक्सेस्पुल नहीं बन पाती है, तो गुरु चांडाल योग यह सब कार करता है लेकिन मेरा जो मानना है वो ऐसा नहीं है मैं यह कहता हूँ कि गुरू चांडाल यूग को भी एक बहुत ही सटीक लेवल पे आप देख सकते हो जो चीज हमें एक भाव से पता चलती है जैसे कि यह आपके सामने छटा भाव है यह 30 डिगरी का है तो इसमें गुरू कुरू चांडाल यूग नहीं बनता है क्यों कि इसमें बहुत अंतर हो जाता है गुरू जो है वो किसी और नक्षतर में चला गया खुर कुसी झार्णाल यूग बना देते हैं जैसे यहां पे गुरू है और ये केतू सामने है, तो फिर भी ये गुरू चांडाल योग बना दिया, राहू के सामने आने से भी ऐसा नहीं है, actual की जो बात है, position की, वो ये है, कि चांडाल योग, जो है, मैं तो यसे योगो को मानता भी नहीं हूँ, और अगर उसको देखा जाए, एकदम 60 लेवल पे, तो गुरू और राहू की जो डिग्री है, उसके अंदर जो गेप है, वो विदिन 4 से मतलब कम होना चाहिए, जिससे की, ये दोनों एक ही नक्षतर में आए, और उसके वज़ेसे जो result है, वो दोनों का एक जैसा है, क्योंकि अगर किसी भी यूती, कोई भी यूती अगर सकसे तभी होती है, जब उसका जो result है, वो उसका जो उप नक्षतर है या नक्षतर है, तो नक्षतर जो है, वो सेम होना चाहिए दोनों का, अगर दोनों का नक्षतर सेम नहीं होगा, तो result दोनों का different आएगा, फिर क्या होगा, कि जैसे कि गुरु आएगा किसी और की महादसा में तो फिर वो result अलग देगा, राहु अलग देगा अगर दोनों एक दूसरे के साथ आएंगी जैसे गुरु की महादसा में राहु आया तो फिर result जो आएंगे, वो result नहीं आएंगे जिनकी हमें जरृत होती है जिन रिजल्टों से हम डरे या उनसे हम बचे तो वो जो रिजल्ट है उनके लिए हमें यह देखना होता है कि दोनों के जो परस्पर गेप है वो विदिन फोर से कम हो तब अच्छा रहता है उसमें क्या है वो नक्षत्रों में सेम आएंगे तो जैसे गुरू है यहां पे तो गुरू जो है वो रेवती नक्षतर के तीसरे चरण में है राहू है वो उत्रबादर पता नक्षतर के चोथे चरण में है यानि कि दोनों में डिगरी में 10 डिगरी का अंतर है तो 10 डिगरी बहुत होती है तो इसका मतलब दोनों के जो चत्र है वो है सनी देवता का तो अब देखिए गुरु जो रिजल देगा वो बुद्ध के देगा और राहु देगा वो सनी के देगा यानि कि राहु के रिजल्टों में आपको सनी की जलक मिलेगी और गुरु के रिजल्टों में बुद्ध की तो गुरु और बुद्ध दो लिए ये देखते हैं ये जो टेबल है ये एक प्लेनेट के बाहों को दरसाती है इसमें हमें ये पता चल जाता है कि प्लेनेट के किन बाहों को देखता है यसे गुरू है वो तीसरे और छटे बाहों को देखते हैं उसका जो नक्षतर है वो बुद्ध देवता है तो बुद् तो जैसे तीसरा भायो है वो छोटी यात्राएं हैlle और नवा भायो है वो लंबी यात्राएं हैlle और बारों भायो है वो विदेश सैटलमेंट का है तो इसमें ये हुआ कि गुरू जो है वो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा और रिजल्ट क्या देगा वो रिजल्ट देगा अपने मतलब विदेश यात्राओं के अच्छी विदेश यात्राओं के रिजल्ट देगा अब क्या होगा कि जब राहू आएगा तो राहू क्या देगा राहू देगा उसकी विवाहिक जीवन में परिस्थानिया और नोकरी क परती अच्छे result देगा, वेवसाय में, मतलब job में, job में changing दिखाएगा, तो यह जो चीजी है, यह दिखाएगा राहू, तो दोनों का result है, वो different आता है, different आने का मतलब है कि यह यूतिक काम नहीं करेगी, क्यों नहीं करेगी, कि जब गोचर में कोई प्लैनेट इनके उपर दृष्टी डालेगा याणि कि मान लेज़े गोचर का गुरु अगर बारों भाखों में आया और याणि कि कन्या रासी में गुरु मी गुरु देव जो है वो कन्या रासी में आये तो क्या करेगा राहु की जब कन्या राशी में आएगा तो वो अपनी दृष्टी से साथवी दृष्टी से राहु को देखेगा या गुरू को देखेगा जैसे ही उसकी दृष्टी साथवें दृष्टी सटे घर पे आएगी तो उसकी जो डिग्री होगे वो डिग्री कहां होगे यानि कि यहां पे जैसे केतु कहम अगर एक्चुल में यह मान ले कि यहां पे इसके उपर अगर गोचर कुंडली है जैसे कि यह गोचर कुंडली है गोचर कुंड़ी में आप देख रहे हूं कि राहु जो है वो सिंग रासी में हम कली है उसको अगर हम तुला लगन की बनाएंगे तो गूरु महराज बारवें घरमें आएंगे तो गुरू महाराज की दृष्टी है वो गुरू महाराज की यहाँ पे बेटे हुई गुरू महाराज की दृष्टी बारवे घर की गुरू महाराज की दृष्टी सात्वे भाव पे आएगी तो सात्वे भाव में लगन कुंडली में गुरू और राहू बेटा है तो क्या हो गुरु से सम्मध बनाता है डिगरी वाइज यानि कि गोचर कुण्रि का जो गुरु है माण लिजे वो 24 डिगरी है या 25 डिगरी है या 27 डिगरी है तो क्या होगा कि वो इस गुरु के प्रसपर आएगा और इस गुरु के ऊपर से अपना ज्यादा effect देगा और इस गुरु से related प्रभाव देगा तो हमें गुरु से related वह मतलब result मिलेंगे यानि कि हमें विडेष यातْराओं में सतीक्ता मिलेंगी और विडेष यात्राइं हमें 100 percent यहाँ पे मिलेगे, अब यही गुरू जो हैं, वो 16 डिग्री पे आएंगे, यानि कि यही गुरू 16 डिग्री पे आएंगे, तो उनकी जो सम्मन्द बनेंगे, वो इस गुरू से ने बनके, इस राहू से बनेंगे, और राहू पे बनने के बाद, फिर क्या होगा, इसकी जो है वो छटे गर में बेटा है और रेंती नक्षतर में है जो रेंती जो नक्षतर है वो है आपके बुद्ध देवता का तो बुद्ध देवता की एक जो रासी है वो आ रही है बारवे गर में तो इसका मतलब है कि गुरु जो है वो छटे बारवे के रिजले चटा बारवा जो है वो थोड़ी सी health problem दरसाता है तो अब क्या होगा कि राहू के नक्षतर में आने के बाद राहू के प्रस्पर डिग्री सम्मद बनाने के बाद जो गोचर का गुरू है वो हमें थोड़ी सी सारीरिक प्रेसानिया थोड़ी सी marital life में प्रेसानी थोड़े सी जोब में मतलब प्रेसानी यानि चेंज जोब जोब भी दे सकता है राहू क्योंकि राहू जो है वो separate कराने वाला प्रेनर है separation दिखाता है तो जो हमारा जोब होगा उसको separate करने की कोशिस करेगा तो इसका मतलब कि जो योग होता है वो कब फलित होता है उसका जो फलित होने का जो समय होता है वो होता है दोनों की जो degree है वो within 4 degree या within 5 degree रहनी चाहिए जिससे कि दोनों सेम नक्षतर में आ जाए और उस पे जब गोचर के planets के effect आए जैसे कि यहाँ पे गोचर पे मैंने आपको बताया था गुरू तो जैसे ही ट्रांजिट में गुरू की दृष्टी सम्मंद बनाएगी तो फिर अगर वो गुरू देने वाला यानि कि यह थोड़ी सी critical बात है समझने की कि एक्जामपल के लिए कि फिर से वही एक्जामपल दे रहा हूं कि ट्रांजिट में आया हुआ गुरू अगर 16 डिगरी है तो फिर वो इस राहू से सम्मंद बनाएगा गुरू से नहीं बनाएगा अगर यही गुरु यहाँ पर 16 डिगरी का होगा तो दोनों से संब्द बनेगा तो दोनों के रिजल्ट देगा तो जब दोनों के रिजल्ट आएंगे तब यह योग भलित होगा और तब यह योग योग बनेगा अगर ये अच्छा है तो अच्छा बनेगा और बुरा है तो बुरा बनेगा तब इसके योग के result आएंगे एक तो ये transit में आएंगे फिर आएंगे महादसा और अंतरदसा में तो महादसा में कब आएंगे जब गुरु में यानि कि 2068 तो 2078 में अगर गुरु आएंगे तो गुरु में जब राहु आएगा तब इसका रिज़लाएंगे यहाँ फिर आएंगे 2050 में जब राहु आएगा और राहु के अंदर गुरु का अंतर आएगा तो इनके result निकल के आएंगे और इनके हलके हलके रिजल्ट आएंगे हर महादसा अंतर दसा में तो कोई भी योग हो या कैसा भी योग हो उससे घबराने की जुरत नहीं है उसको पूरी सटीकता से देखना चाहिए कि वो योग कहां पे बना है कितने डिगरी का है उसका नक्षतर लोड कोन है अगर किसी योग का कोई नक्षतर लोड अच्छी जगह बेठ गया तो फिर वो योग जो है वो अगर बुरा योग है तो वो उतना बुरा नहीं रहता है अगर वो अच्छा योग है और उसका जो नक्षत लोड है वो बुरी जगह बेट गया तो फिर उसका जो अच्छे योग का अच्छा पन है उसमें कमी आएगी तो हमेशा ही याद रखे किसी भी गुरू कोई भी मतलब योग हो उसका जो एक्च्छल में उसकी जो सम्मंध है वो बहुत ही पास होना चाहिए कोशिस यही होनी चाहिए कि वो योग जो हो या मतलब वो योग जो बन रहा है वो एक ही नक्षतर और चरणों का भी दो से ज्या या दूसरा चोथा चरण में बने तो फिर इस योग के जो रिजल्ट है वो बड़े जबरतस्ता आएंगे बुरा है तो बहुत बुरा अच्छा है तो बहुत अच्छा तो मैंने इस वीडियो में गोचर कुंडली के तुरू इसको समझाया है और वैसे महादसा के तुरू तो गुरू चांडाल योग जो है वो कोई बड़ा योग नहीं है कोई मतलब ऐसे गवराने वाला योग नहीं है इससे गवराने की कोई खास जरूरत नहीं है क्योंकि योग 90% आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि ये योग जो है वो आपको मिलेगा नहीं कुंडलियों में द बिनाय हो जाएगा वो बात नहीं रहेगी इस योग में तो अपने कुंडली को देखते लोगों को ये चीज हमेशा धान रखे कि योगों को अच्छी तरह जांस ले उनकी डिग्री उनका नक्षतर उनका उपनक्षतर और उनका जो नक्षतर लोड है वो कहां बैठा होता है बस यही सबसे बड़ी चीज है उसके बाद ही वो योग फलित होता है और ट्रांजिट में उनका कहां पे सम्मंद बनता है किसके साथ तब यह जाकी गटनाय गटित होती है तो अपनी जन्म कुंडली को जान से देखें फालतू के किसी भी लोगों के चक्रों में ना आए य योगों के नाम से डरे नहीं यह सब फालतू की बाते हैं योग है अपनी जगह है वो फल भी देगा और अच्छा फल भी देगा बुरा फल भी देगा तो उसकी अलग तरह से रेमेडिज होती है तो यह वीडियो आपको कैसा लगा आप जरूर बताएं अच्छा लगा तो लाइक कीजिए नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक कीजिए और मैंने चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे की ऐसे ग्यान वर्तक वीडियो आपको रोज मिलते रहें धन्यवाद दोस्तों